नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Aadhaar Classes में। बहुत बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आपके सामने आ गई है कि जो रेलवे में नई भर्ती आई है, ठीक है, उसका notification जारी कर दिया गया है। और भर्ती की बात करें तो हम आपको बता देते हैं इसमें टोटल नंबर ऑफ Vacancy कितनी है। इसमें 5499 के आसपास जो है इसमें Vacancy है। तो ये बहुत बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ है आपके सामने। तो इसका notification आप देख सकते हो 29 नवंबर 2018 को ही जारी कर दिया गया है, यानी कल रात ही जारी कर दिया गया है, ठीक है। अब हम इसके बारे में आपको बता देते हैं इसमें कौन-कौन सी भर्ती है, महिलाओं और पुरुषों के लिए भर्ती है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती जो है यह है। और यहाँ पे देख सकते हो किस किस की भर्ती है। यहाँ पे Jail warder की भर्ती है, Jail warder, और आप यहाँ पे घुड़सवार और fireman की भर्ती है। ये तो तीन उसमें पोस्ट हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर आपको इससे अधिक जानकारी चाहिए तो एक इसकी, इसकी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा मैं, आप उस वाली वीडियो को भी देख सकते हो, क्योंकि उसमें जो है हमने और ज़्यादा इसमें बता दिया है। अब बात करते हैं यहाँ पे इसकी जो डेट ऑफ एप्लीकेशन जो स्टार्ट होने वाली है, ठीक है, वह जो है डेट इन्होंने दे दी है, कितनी है, 8 दिसंबर। कौन सी है, 8 दिसंबर इसकी डेट है। यहाँ से 8 दिसंबर से अप्लाई होने स्टार्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हो बात, यहाँ पे जो है कौन कौन सी है, घुड़सवार और आपकी जो है उत्तर प्रदेश, जैसे कि इन्होंने बोल रखा है कि घुड़सवार के पदों पर भर्ती 2018 का notification निकाल दिया गया है, जिसकी सैलरी जो है वह 71,700 से लेकर 69,100 रुपये पर मंथ इसमें सैलरी दी जाएगी, आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। इसमें सैलरी पदों की बात कर ली जाए तो इसमें जो है Jail warder की भर्ती अलग है, इसमें महिला के लिए पुरुष के लिए। सबसे पहले Jail warder के लिए ब-, बात करते हैं, ठीक है। Jail warder के लिए बात करते हैं तो पुरुष, पुलिस, सॉरी, पुरुष के लिए जो है वह कितनी भर्ती है, वह तीन हज़ार बावन, सॉरी, तीन हज़ार बारह Vacancy है, जिसमें आपका जनरल की Vacancy जो है 1507 है, ओबीसी की Vacancy अट्ठा आठ सौ तेरह है और एससी की Vacancy इसमें 632 है और एसटी की Vacancy जो इसमें 60 Vacancy है, ठीक है। ये थी मेल की बात। अगर हम बात करते हैं फीमेल की, ठीक है, Jail warder में, तो इसमें जो है जनरल की 314 और ओबीसी की एक सौ उनहत्तर और एससी की 131 और एसटी की 12 Vacancy है। यानी टोटल नंबर ऑफ Vacancy जो है वह दो छः सौ छब्बीस Vacancy है। मैं आपको बता दूं कि इसमें जो महिलाओं के लिए है, महिलाओं के लिए बहुत ही अच्छा इन्होंने वो दिया है, इसमें 20% रिजर्वेशन दिया है, यानी 20% तो इसमें आपकी जो है महिलाओं के लिए वह इसमें सीट्स उपलब्ध कराई गई हैं, ठीक है। अब बात करते हैं घुड़सवार की, ठीक है, इसमें जिसको बोलते हैं cavalier, ठीक है, तो उसके लिए पुरुषों के लिए जो है वह जनरल के लिए पन-, 51, ओबीसी के लिए 28, एससी के लिए 21 और एसटी के लिए जो Vacancy है वह 2 Vacancy, total number of Vacancy 102 है, ठीक है।
अब यहाँ पे आप देख सकते हो, जब आप थोड़ा सा नीचे की साइड में आते हो तो यहाँ पे ऑनलाइन स्टार्ट इन्होंने दे दी है। पहले ऑनलाइन स्टार्ट का notification इन्होंने जारी नहीं किया था, अब इन्होंने जारी कर दिया गया है। तो तारीख कौन सी है, आठ बारह दो हज़ार अट्ठारह, यानी आठ दिसंबर से है, स्टार्ट हो जाएगा। अंतिम तारीख की बात कर ली जाए तो अट्ठाईस बारह दो हज़ार अट्ठारह इसकी लास्ट डेट है। आवेदन शुल्क की जो डेट है वह है इकतीस तीन बारह दो हज़ार अट्ठारह, यानी इकतीस दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह, यानी आपको तीन दिन एक्स्ट्रा मिलेंगे पेमेंट के लिए, ठीक है। यानी जिसने 28 तारीख की रात को अगर 12 बजे भी यह फॉर्म भरा है तो वह उसके लिए तीन दिन एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वह चार सौ रुपये सभी के लिए है, चाहे कोई सी भी कैटेगरी हो, चाहे मेल हो या फीमेल हो, ठीक है। आपको ऑनलाइन किस तरीके से चालान करना है, आपका क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप इसका चालान कर सकते हो। अगर ऑफलाइन की बात कर ली जाए तो ई चालान आप प्रोवाइड करा सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो। अब बात करते हैं एज की, तो एज इसमें बहुत इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया होता है, जिसमें पुरुषों की अलग है और महिला की अलग है। यहाँ पे जो है पुरुषों के लिए जो है एक सात दो हज़ार अट्ठारह को होनी चाहिए, ठीक है। तो कितनी होनी चाहिए, मिनिमम आपकी अट्ठारह साल है और मैक्सिमम आपकी बाईस साल इसमें एज होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें जो है जन्म जो है आपका दो जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से लेके एक जुलाई दो हज़ार के बीच में होना चाहिए। अगर फीमेल की बात कर ली जाए तो एक सात दो हज़ार अट्ठारह को अट्ठारह वर्ष और मैक्सिमम इसमें पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। अगर एज की बात कर ली जाए तो वह दो जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे से लेके एक जुलाई दो हज़ार के बीच में उसमें एज होनी चाहिए, ठीक है। और आपकी लिखित परीक्षा की बात कर ली जाए तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो इसकी वेबसाइट का नाम है, यह आप इसका नोट कर लो। अगर कोई बच्चा अगर इसकी वेबसाइट पर जाके फॉर्म भरना चाहता है तो आप उस इस तरीके से ही फॉर्म को भर सकते हो। लिखित परीक्षा वैसी होगी जैसे UP Police constable की परीक्षा होने वाली है, पीएससी की भर्ती होने वाली है, क्योंकि 300 नंबर की परीक्षा होने वाली है। उसमें भी मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी, जीके आने वाला है। पचास पचास क्वेश्चन तो नहीं आएंगे, लेकिन उसमें अगर डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे जो कि आपके 300 नंबर के होंगे, ठीक है। और एक क्वेश्चन जो है वह दो नंबर का प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जिसमें आपका थर्टी एट, थर्टी सेवन और थर्टी एट, थर्टी सेवन, ये डेढ़ सौ क्वेश्चन बैठ जाते हैं आपके, जिसमें ये मैथ्स रहने वाला है, ये आपका जीके रहने वाला है, ये हिंदी रहने वाला है और ये आपका रीजनिंग रहने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पेपर होगा। तो ये बहुत बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आ रही है आपके सामने। हाइट की बात कर ली जाए तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए इसमें ओबीसी और एससी और जनरल कैंडिडेट के लिए। एसटी के कैंडिडेट के लिए 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। और सीना जो होना चाहिए वह उनहत्तर सेंटीमीटर और चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव इसमें दे रखा है। किसके लिए? ओबीसी और एससी और जनरल के लिए, ठीक है। अगर बात कर ली जाए एसटी के लिए तो वह सतहत्तर से लेकर बयासी होना चाहिए।
और पाँच सेंटीमीटर का इसमें फुलाव होना चाहिए। अब फीमेल की बात कर ली जाए तो फीमेल की ऊंचाई जो है वह एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है, ओबीसी और जनरल और एससी के लिए। अगर एसटी की बात कर ली जाए फीमेल के लिए तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर उनके लिए होना चाहिए। वजन जो है लेडीज़ के लिए आप देख सकते हो यहाँ पे चालीस किलो होना चाहिए, ठीक है, मिनिमम चालीस किलो। और इसमें फिजिकल की बात कर ली जाए तो फिजिकल वैसी है जिसकी उसमें UP Police constable में दे रखा है इन्होंने चार पॉइंट आठ किलोमीटर की इसमें दौड़ है पच्चीस मिनट में, और महिलाओं के लिए जो है वह टू पॉइंट फोर किलोमीटर की दौड़ है वह चौदह मिनट में, ठीक है। तो ये था इसके भर्ती के बारे में। इसमें सिर्फ आपके दो चरण होंगे, मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले जो होगा आपका लिखित परीक्षा होगी, दूसरी परीक्षा जो होगी आपकी वो पी एस टी टेस्ट होता है जिसको फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट बोलते हैं, या पी ई टी टेस्ट होता है जिसको फिजिकल एंडोरेंस टेस्ट बोलते हैं, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें आप। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।